Bioenergetics को हम पढ़े थे और Bioenergetics के अंदर अपने लास्ट लेक्चर में हमने रिएक्शन इन Photosynthesis को देखा था और हमने कहा था कि Photosynthesis जो है वो बेसिकली दो तरह के रिएक्शन से कंप्लीट होता है। एक को हम कहते हैं Light dependent reactions और एक को हम कहते हैं लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन। ठीक है, लाइट डिपेंडेंट को हम लाइट रिएक्शन भी कहते हैं और लाइट इंडिपेंडेंट को हम डार्क रिएक्शन भी कहते हैं। ठीक है, आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हम पढ़ेंगे Light dependent reactions को। Light dependent reactions, ठीक है, जिसको हम लाइट रिएक्शन भी कहते हैं। लाइट रिएक्शन, जैसे कि हमने प्रीवियस लेक्चर में भी बात की थी कि ये वो ये वो रिएक्शंस हैं जिसके अंदर हमारे पास लाइट का होना ज़रूरी है। और ये जो लाइट है बेसिकली होता क्या है कि फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स होते हैं हमारे पास और वो इस लाइट को, सनलाइट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और फिर उसको कन्वर्ट करते हैं केमिकल एनर्जी में। अब फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स जो हैं वो लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, उसको हम कहते हैं कि वो पिगमेंट्स अपने आप को डिफरेंट क्लस्टर्स की फॉर्म में या ग्रुप्स के फॉर्म में ऑर्गेनाइज कर देते हैं। ठीक है, ये जो ग्रुप की फॉर्म में ऑर्गेनाइज करते हैं क्लस्टर्स, इसको हम एक नाम देते हैं, इसे हम कहते हैं ये हैं फोटो सिस्टम्स। ठीक है, और फोटो सिस्टम्स में ये क्यों करते हैं अपने आप को ऑर्गेनाइज और इकट्ठे क्यों हो जाते हैं? इसलिए इकट्ठे होते हैं ताकि एफिशिएंटली लाइट को एब्जॉर्ब कर सके और फिर उसको यूटिलाइज कर सके। जैसे कि हमने बात की थी ना एक्शन स्पेक्ट्रम और एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम की, तो एक तो ये कि लाइट को अच्छे से एब्जॉर्ब कर सकें और फिर उसको बाद उसके बाद उसको एफिशिएंटली यूज़ कर सकें, यूटिलाइज कर सकें। तो ये फोटो सिस्टम्स होते हैं हमारे पास डिफरेंट टाइप्स के, और हमने क्या कहा कि ये क्या है, photo systems are basically clusters of pigments. और ये कौन से फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स है जिसमें हमने कहा था क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल बी और कैरोटीनाइड्स आ जाते हैं। अच्छा, अब ये जो फोटो सिस्टम है, हर जो एक फोटो सिस्टम है हम उसको डिवाइड कर सकते हैं इनटू डिफरेंट पार्ट्स। हम कहते हैं कि फोटो सिस्टम जो है इसके दो हिस्से हैं। ठीक है, एक को हम कह देते हैं, एक को जो नाम हम देते हैं हम उसे कहते हैं एंटीना कम्प्लेक्स, एंटीना कम्प्लेक्स, और दूसरे को हम कहते हैं रिएक्शन सेंटर। इसको अगर हम एक फिगर से समझ लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अच्छा, ये हमारे पास एक फ़ोटो सिस्टम है और फोटो सिस्टम के अंदर हमने कहा कि एक हमारे पास एंटीना कम्प्लेक्स है, तो ये हमारे पास जैसे ये ग्रीन है और इसके अलावा हमारे पास डिफरेंट जो और ये गोल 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 सर्कल आपको नज़र आ रहे हैं, ठीक है, ये हमारे पास एंटीना कम्प्लेक्स है। ठीक है, और दूसरा इसमें हमने कहा कि एक हमारे पास होगा रिएक्शन सेंटर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जिसको रेड से मैं हाईलाइट कर रही हूँ, ये जो एरिया है, ये जो पोर्शन है, इसे हम कहते हैं एंटीना रिएक्शन सेंटर, ठीक है। तो ये दो पार्ट्स हो गए फोटो सिस्टम के। अब इनका काम क्या क्या होता है, वन बाय वन हम इसे देखते जाते हैं। एंटीना सेंटर, जिसे हमने ये एंटीना कम्प्लेक्स का नाम दिया, ये basically chlorophyll A, chlorophyll B और कैरोटिनॉइड से मिलके बना है। और इसका काम क्या है कि इसने लाइट को एब्जॉर्ब करना है और फिर उसके बाद उसको यानी चैनल करना है, यानी कि लाइट को इकट्ठा करते जाना है ताकि वो उसको रिएक्शन सेंटर की तरफ भेज सके, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, हमारे पास फोटोन्स आ रहे हैं यहाँ पे <clears throat> येलो कलर में, और वो यहाँ, वो एक तो यहाँ के एब्जॉर्ब हो गए और फिर वो आगे एनर्जी ट्रांसफ़र होती जा रही है, ठीक है। तो तीन स्टेप्स हो गए। एक पहला स्टेप क्या है कि लाइट जो है वो एब्जॉर्ब हुई है एंटीना कम्प्लेक्स में, उसके बाद वो ट्रांसफ़र होगी रिएक्शन सेंटर में, और फिर रिएक्शन सेंटर के बाद हमारे पास थर्ड स्टेप आता है जहाँ पे लाइट जो है वो, ये जो लाइट एनर्जी हमारे पास आई है वो फिर कन्वर्ट हो जाती है इनटू केमिकल एनर्जी। तो ये हमने देख लिया फोटो सिस्टम का ओवरऑल स्ट्रक्चर। अच्छा, अब फोटो सिस्टम जो है बेसिकली हमारे पास दो टाइप्स के फोटो सिस्टम्स होते हैं, या हम इसको डिवाइड कर देते हैं into two types photo systems. और हमने कहा कि ये जो है इसकी टू टाइप्स हैं हमारे पास। एक को हम कहते हैं photo system one, photo system one और दूसरे को हम कहते हैं फोटो सिस्टम टू। इन दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि दोनों जो है वो क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल, दोनों के अंदर जो क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल है वो जिस लाइट को एब्जॉर्ब करता है वो डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट होती है। वो किस तरह से डिफरेंट होती है कि जब हम बात करते हैं फोटो सिस्टम वन की, तो ये जो फोटो सिस्टम वन है इसमें क्लोरोफिल ए जो पिगमेंट है वो एब्जॉर्ब करता है 700 नैनोमीटर की लाइट को, ठीक है, और इसको हम पी सेवन हंड्रेड भी लिखते हैं इस फोटो सिस्टम को। जबकि फोटो सिस्टम टू जो है इसके अंदर जो क्लोरोफिल ए पिगमेंट है वो लाइट, जिस लाइट को एब्जॉर्ब करता है वो हमारे पास होती है 860 नैनोमीटर की, ठीक है, और इसीलिए हम इसको पी एट सिक्सटी भी लिखते हैं, सॉरी पी सिक्स एटी, यानी कि सिक्स एटी नैनोमीटर की लाइट को ये पिगमेंट एब्जॉर्ब कर लेता है। इस तरह से हमने इसकी दो डिविजन्स कर ली। अच्छा, तो जहाँ हमने फंक्शन देख लिया एंटीना कम्प्लेक्स का, उसके बाद हम आ जाते हैं रिएक्शन सेंटर के ऊपर, जहाँ पे जो हमने हाईलाइट किया था। और रिएक्शन सेंटर क्या कर रहा होता है, रिएक्शन सेंटर को भी हम आगे से डिवाइड कर देते हैं दो पार्ट्स में। एक इसके अंदर होता है इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर और एक होता है इलेक्ट्रॉन कैरियर, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो मॉलिक्यूल है, ये जो आप पार्ट देख रहे हैं इसको हम कहते हैं ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है, और इस इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर क्या कर रहा है कि इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर रहा है, ठीक है, और नहीं सॉरी ये इलेक्ट्रॉन कैरियर है और उसके बाद हमारे पास है इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, ठीक है। अब इनका काम क्या होता है, बेसिकली हो ये रहा होता है कि हमारे पास electron acceptor high energy electron को ट्रैप करता है रिएक्शन सेंटर के अंदर और फिर उसको पास कर देता है इलेक्ट्रॉन कैरियर के अंदर।
ये जो इलेक्ट्रॉन कैरियर्स हैं वो हमारे पास बेसिकली डिफरेंट तरह के कंपाउंड्स हो सकते हैं। जिस तरह हम कहते हैं कि हमारे पास प्लास्टोक्विनोन एक कंपाउंड है, प्लास्टोक्विनोन, हम इसको आगे जाके डिटेल में देखते हैं। तो यहाँ पे काम हमारे पास क्या हो रहा है कि हमारे पास एनर्जी जो है वो ट्रैप होगी और वो फिर ट्रांसफ़र होती जा रही है आगे रिएक्शन सेंटर के अंदर। अब ये जो एनर्जी या जिसे हम कह रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो रहा है, ये ट्रांसफ़र कहाँ पे हो रहा है? ये जो ट्रांसफ़र हो रहा है बेसिकली ये हमारे पास होता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के अंदर। इसकी बात, इसका जिक्र जो है वो हम ऑलरेडी अपने प्रीवियस लेक्चर में भी कर चुके हैं और हमने कहा था कि हम इसको नेक्स्ट लेक्चर में डिटेल में देखेंगे। तो आज के लेक्चर के अंदर हम इसे देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन क्या चीज़ है। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन बेसिकली ये जो इस डायग्राम के अंदर भी हम देख सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होता जा रहा है, आगे आगे मूव करता जा रहा है, तो ये अल्टीमेटली जब रिएक्शन सेंटर में आ जाता है हमारे पास और एनर्जी हम यहाँ पे ट्रैप हो गई है, तो उसके बाद इलेक्ट्रॉन जो है वो ट्रांसपोर्ट होता है। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होने का जो एक पूरी की पूरी चेन है उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। अब ये जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होती है या इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन है, ये दो तरह की हो सकती है, ठीक है। होता क्या इसके अंदर डिटेल में इसे हम नेक्स्ट में देखते हैं, बट फिलहाल हम इसकी अगर टाइप्स में देखें इसे तो इसे हम दो टाइप्स में डिवाइड कर देते हैं। यानी हम कहते हैं कि जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट है इसकी दो टाइप्स हैं, और वो क्या दो टाइप्स हैं, एक को हम कहते हैं नॉन साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो और दूसरा हमारे पास cyclic electron flow, cyclic electron flow, ठीक है। जैसे कि हमें नाम से पता चल रहा है ये नॉन साइक्लिक है और ये साइक्लिक है। डिफरेंस क्या होता है इसके अंदर? डिफरेंस इसके अंदर बेसिकली ये होता है कि जो नॉन साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो है इसके अंदर जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन है वो दो फोटो सिस्टम से गुजरता है, ठीक है। वो फोटो सिस्टम वन और फोटो सिस्टम टू जो, जो हमने दो टाइप्स पढ़ी हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन जो है वो इन दोनों फोटो सिस्टम से गुजरता है और ये एक नॉन साइक्लिक फ्लो है, ठीक है। तो इसमें हमने कह दिया कि electron passes through two photo systems, ठीक है। और सिमिलरली जब हम बात करते हैं साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो की, तो इसके अंदर क्या होता है कि हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन है ये सिर्फ एक फोटो सिस्टम से गुजरता है, ठीक है। और वो फोटो सिस्टम कौन सा है? तो ओनली वन फोटो सिस्टम, और वो फोटो सिस्टम फोटो सिस्टम वन होता है, ठीक है। तो ये हमारे पास डिफरेंस है साइक्लिक और नॉन साइक्लिक इलेक्ट्रॉनिक फ्लो का, ठीक है। अब हमें, हमने पढ़ा था कि जब ये इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहा होता है, ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन जो है, इसके रिजल्ट में हमारे पास जो एक प्रोडक्ट बनता है उसे हम कहते हैं हमारे पास एटीपी बन रहा है, ठीक है। अब ये एटीपी कहाँ बनता है? जब हम नॉन साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो की बात करें या साइक्लिक, इन दोनों के अंदर हमारे पास बेसिकली एटीपी प्रोड्यूस हो रहा होता है, ठीक है। और ये जो एटीपी प्रोडक्शन का प्रोसेस है इसको हम एक नाम देते हैं, हम इसे कहते हैं फॉस्फोरिलेशन, ठीक है। जब हमारे पास नॉन साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो में एटीपी प्रोड्यूस होगा तो उसको हम नाम देते हैं नॉन साइक्लिक phosphorylation. और जब हमारे पास साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो में एटीपी प्रोड्यूस होगा तो इस प्रोसेस को हम नाम देंगे cyclic phosphorylation. ठीक है, अब एक काम करते हैं कि हम इसे वन बाय वन देखते जाते हैं कि cyclic phosphorylation क्या है और non cyclic phosphorylation क्या है। सबसे पहले हम देखते हैं नॉन साइक्लिक को। Non cyclic phosphorylation, जैसे कि हमने बात की कि ये वो प्रोसेस है जिसके अंदर जब एटीपी प्रोड्यूस होगा तो वो दो फोटो सिस्टम्स के थ्रू ये इलेक्ट्रॉन जो है वो गुजरेगा। ठीक है, तो सबसे पहले ये होता है कि सबसे पहले जो फोटो सिस्टम इन्वॉल्व होता है उसे हम कहते हैं फोटो सिस्टम टू। ठीक है, फोटो सिस्टम टू के अंदर हो ये रहा होता है, जिसे हम समराइज़ कर सकते हैं non cyclic phosphorylation को। उसमें होता यह है कि लाइट जो है वो फॉल करती है फोटो सिस्टम के ऊपर, वहाँ पे हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन, जो हमारे पास लाइट है वो ट्रांसफ़र होती जाती है, जो एनर्जी एब्जॉर्ब हुई थी वो ट्रांसफ़र होती जाती है आगे आगे मज़ीद मॉलिक्यूल्स के अंदर और अल्टीमेटली वो रिएक्शन सेंटर तक पहुंच जाती है। रिएक्शन सेंटर के अंदर क्या होता है कि जब वो वहाँ पे एनर्जी पहुंचती है तो वहाँ के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एक्साइटेड स्टेट पे आ जाते हैं या हायर एनर्जी लेवल पे आ जाते हैं। ठीक है, अब वो हायर एनर्जी लेवल पे आ जाते हैं तो क्या होता है कि वहाँ से इलेक्ट्रॉन्स निकल जाते हैं। अब हम जानते हैं कि हमारे पास एक ये एक लेट सपोज बॉक्स है और इसके अंदर नॉर्मल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स। ठीक है, अगर इसके अंदर से इलेक्ट्रॉन्स निकल जाएंगे, रिलीज़ हो जाएंगे, तो क्या होगा कि यहाँ पे एक होल क्रिएट हो जाएगा। इस होल को फिल करने के लिए हमारे पास वाटर मॉलिक्यूल होता है और वो वाटर मॉलिक्यूल ब्रेक हो जाता है। इसके अंदर से हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो रिलीज़ होते हैं हर वाटर मॉलिक्यूल के ब्रेक होने से, और वो यहाँ पे आके इस होल को ब्रेक कर देते हैं। ठीक है, अब ये जो इलेक्ट्रॉन जो रिलीज़ हुआ था, जो एक हायर एनर्जी स्टेट पे चला गया था, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये जिन सीरीज़ ऑफ स्टेप से गुजरेगा उसे हम कहते हैं वो है electron transport chain. Electron transport chain. ठीक है, और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन जो है वो बेसिकली हमारे पास कुछ कैरियर्स होंगे, कुछ ऐसे कंपाउंड्स होंगे जो इलेक्ट्रॉन को लेके जाएंगे। ठीक है, तो इसलिए हम उनको कहते हैं इलेक्ट्रॉन कैरियर्स, यानी कि वो एक किस्म के व्हीकल्स होते हैं, वो ऐसी गाड़ियाँ हो सकती हैं जो कि इलेक्ट्रॉन को लेके जा रही हैं। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन कैरियर्स का हम उसको नाम देते हैं। इसको हम एक काम करते हैं कि हम इसको एक साथ साथ डायग्राम के साथ देखते जाते हैं ताकि हम उसे समझते जाएँ। अच्छा, ये मेरे पास एक डायग्राम है, इसके अंदर क्या हो रहा है कि इसके अंदर हम लाइट रिएक्शन पूरा का पूरा समराइज़ हुआ हुआ है कि लाइट रिएक्शन में क्या क्या होता है। अभी तक जो हमने बात की, हम बात कर रहे हैं non cyclic phosphorylation की, तो non cyclic phosphorylation में हमने कहा कि दोनों फोटो सिस्टम्स इन्वॉल्व होंगे। इस डायग्राम के अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास इस तरह से एनर्जी शो हो रही है, एनर्जी लेवल शो हो रहा है, जिसमें आपको पता चल सकता है कि नीचे जो है वो एनर्जी कम है और इलेक्ट्रॉन की एनर्जी ऊपर की साइड पे ज़्यादा है। अब हम क्या पढ़े थे, हमने फर्स्ट स्टेप में देखा कि फर्स्ट स्टेप में क्या होता है कि फोटो सिस्टम टू जो है वो लाइट को एब्जॉर्ब करता है। तो ये हमारे पास लाइट आ रही है और यहाँ पे फोटो सिस्टम टू जो है वो इसको एब्जॉर्ब कर रहा है और यहाँ से ये जो लाइट है क्लोरोफिल ने जब उसको एब्जॉर्ब किया है तो वो एनर्जी आगे आगे ट्रांसफ़र होती जा रही है और अल्टीमेटली वो यहाँ पे रिएक्शन सेंटर में आ गई है, ठीक है। अब ये वाला जो पार्ट है ये हमारे पास रिएक्शन सेंटर है। रिएक्शन सेंटर में क्या हुआ है, क्योंकि ये फोटो सिस्टम टू है तो यहाँ पे क्लोरोफिल ए पिगमेंट जो है वो 680 नैनोमीटर की लाइट को इसने एब्जॉर्ब किया है। अब यहाँ पे क्या हुआ है, क्योंकि इसने एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली है, यहाँ के जो इलेक्ट्रॉन्स थे वो एक्साइटेड स्टेट में आ गए, ठीक है। एक्साइटेड का क्या मतलब है, हम जब इलेक्ट्रॉन, जब हम किसी भी एटम का स्ट्रक्चर पढ़ते हैं तो हमें पता है कि दरमियान में हमारे पास न्यूक्लियस होता है और साइड पे हमारे पास डिफरेंट शेल्स होते हैं और उन शेल्स के अंदर हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो जो सबसे कम एनर्जी लेवल होता है वो हमारे पास फर्स्ट शेल का होता है, ठीक है। उसके बाद जो जो हम अगले अगले शेल्स में जाते जाते हैं तो क्या होता है कि एनर्जी लेवल बढ़ता जाता है। अब अगर किसी इलेक्ट्रॉन ने जो कि फर्स्ट एनर्जी शेल में था या ग्राउंड स्टेट पे था और उसने एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली है, उसके अंदर एनर्जी आ गई है, तो क्या होगा कि वो जंप कर जाएगा इनटू हायर एनर्जी ऑर्बिट, ठीक है। तो यहाँ पे भी यही हो रहा है कि क्योंकि इस यहाँ के जो एटम है इसने एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लिया तो इसके जो इलेक्ट्रॉन है वो हायर एनर्जी स्टेट पे चला गया। तो इलेक्ट्रॉन कहाँ पे चला गया, प्राइमरी एक्सेप्टर के पास चला गया, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन तो प्राइमरी एक्सेप्टर के पास चला गया, बट हुआ क्या कि हमारे पास यहाँ पे एक होल क्रिएट हो गया, ठीक है। इलेक्ट्रॉन तो चला गया ना, तो उसकी जगह पे एक होल आ गया। अब उस होल को फिल करने के लिए हमारे पास सेकंड स्टेप आता है non cyclic phosphorylation का, और उसमें क्या होता है कि वाटर मॉलिक्यूल जो है वो ब्रेक हो जाता है। वाटर मॉलिक्यूल किस तरह से ब्रेक होता है, हम उसको लिखते हैं कि जो एच टू ओ है वो कन्वर्ट हो गया into two H positive ions plus two electrons plus half oxygen, ठीक है। बेसिकली हमारे पास एक ऑक्सीजन और दूसरा ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन बनते हैं और वो आपस में कंबाइन होके ओ टू बना देते हैं, ठीक है। इस तरह से तो एक रिएक्शन जो एक वाटर मॉलिक्यूल ब्रेक हुआ है वो इस तरह से ब्रेक होता है, उसमें हमारे पास दो हाइड्रोजन आइंस, दो हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स बन जाते हैं और हाफ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल हम इसको लिखते हैं, ठीक है। अब ये जो प्रोसेस हुआ है ये क्यों ब्रेक हुआ है, ये with the help of light हुआ है ना, तो इसे हम एक नाम देते हैं स्पेशल, इसका नाम है जिसे हम कहते हैं फोटोलाइसिस। फोटोलाइसिस क्यों कह रहे हैं, लाइसिस का मतलब होता है ब्रेक डाउन, फोटो का मतलब है लाइट, तो ये लाइट की वजह से ब्रेक डाउन हो रहा है, इसे हम कह रहे हैं फोटोलाइसिस, ठीक है। अब ये जो हाफ ऑक्सीजन बना है हमारे पास, बेसिकली यही हमारे पास जो हमने कहा है ना कि photosynthesis में या लाइट रिएक्शन में हमारे पास एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जो है वो रिलीज़ होता है, तो ये वही ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है जो यहाँ पे रिलीज़ हो जाएगा, ठीक है। Photosynthesis के प्रोसेस में जो ऑक्सीजन बन रही होती है वो ये ऑक्सीजन है, ठीक है। यहाँ पे ऑक्सीजन बन गई हमारे पास, यानी कि एक प्रोडक्ट जो है वो photosynthesis का यहीं पे बन गया।
अच्छा, यहाँ पे हम आ रहे थे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन की तरफ, तो हमने क्या बात की कि यहाँ पे जो होल है वो इलेक्ट्रॉन चाहिए होल को फिल करने के लिए, तो ये जो वाटर मॉलिक्यूल है ये ब्रेक हुआ, इसके अंदर से दो इलेक्ट्रॉन्स आए और उन्होंने आके यहाँ पे इस होल को फिल कर दिया, ठीक है। होल्स तो फिल हो गए। अब आगे जाके इलेक्ट्रॉन के साथ क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जो है वो हमारे पास प्राइमरी एक्सेप्टर के अंदर आ गया था और प्राइमरी एक्सेप्टर के बाद हमारे पास हमने कहा था कि इलेक्ट्रॉन कैरियर्स होते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको ये जो पी क्यू लिखा आ रहा है, ये पी क्यू क्या है, ये हमारे पास प्लास्टोक्विनोन एक कंपाउंड है, प्लास्टोक्विनोन, ठीक है। और ये जो प्लास्टोक्विनोन है ये बेसिकली एक कम्प्लेक्स कंपाउंड है और ये किन दो चीज़ों से मिलके बना है, एक हमारे पास है साइटोक्रोम और दूसरा हमारे पास एक प्रोटीन कंपाउंड, प्रोटीन से मिलके बना है कंपाउंड जिसको हम कहते हैं प्लास्टोसायनिन, ठीक है, जिसे हम पीसी भी लिखते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास प्लास्टोक्विनोन बन गया जिसको हम पी क्यू से डिनोट करें यहाँ पे। तो अब आप देख सकते हैं कि प्लास्टोक्विनोन क्योंकि हमारे पास ये एक इलेक्ट्रॉन कैरियर है, ये एक व्हीकल है जिसमें इलेक्ट्रॉन पास हो सकता है आगे जाके किसी और चीज़ के अंदर, तो इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ से मूव करता जा रहा है, ठीक है। मूव कर गया, यहाँ पे आके साइटोक्रोम कम्प्लेक्स के अंदर आया, उसके बाद हमारे पास पीसी जिसे हमने कहा है प्लास्टोसाइनिन, और फिर उसके बाद आ जाता है वो फोटो सिस्टम वन के अंदर। But before reaching photo system one, photo system one पहुँचने से पहले क्या होता है कि हमारे पास एटीपी प्रोड्यूस होता है, ठीक है। ये जो साइटोक्रोम कम्प्लेक्स है, ये वाला जो, ये जो एरिया है, यहाँ पे आके हमारे पास एटीपी प्रोड्यूस होता है और ये जो एटीपी प्रोड्यूस हो रहा है इस प्रोसेस को हम कहते हैं, ये किस प्रोसेस से बन रहा है, ये chemiosmosis से बन रहा है, ठीक है। ये जो chemiosmosis का प्रोसेस है इसे हम डिटेल में आगे जाके देखते हैं। तो यहाँ तक हमारे पास क्या बन चुका है, एक तो हमने कह दिया कि हमारे पास ऑक्सीजन बन चुके हैं और हमारे पास एटीपी प्रोड्यूस हो गया है। और क्या हुआ है कि जो इलेक्ट्रॉन है ये पहुँच चुका है फोटो सिस्टम वन तक, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये ऊपर था और यहाँ से आके ये नीचे क्यों आ गया, तो ये नीचे इसलिए आ गया क्योंकि एनर्जी जो है वो डिसिपेट हुई, एनर्जी यूज़ हो गई है। किस चीज़ में यूज़ हुई है, एटीपी की प्रोडक्शन में, ठीक है। अब एनर्जी यहाँ पे कम हो गई है, यहाँ पे हमने एनर्जी लेवल को शो किया था ना एरो से, तो एनर्जी कम होगी और कहाँ पहुँच गई, फोटो सिस्टम तक। अच्छा, अब फोटो सिस्टम वन में क्या हो रहा है कि फोटो सिस्टम वन में भी उसी तरह से लाइट आई, लाइट एब्जॉर्ब होगी क्लोरोफिल पिगमेंट्स में, और क्लोरोफिल पिगमेंट्स में एब्जॉर्ब होने के बाद यहाँ पे हम रिएक्शन सेंटर तक पहुँच गए। रिएक्शन सेंटर में क्या हुआ कि यहाँ पे एनर्जी क्योंकि ज़्यादा हो गई थी एटम के अंदर, तो इलेक्ट्रॉन जो है वो एक्साइटेड स्टेट में आ गया। अब यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन हमारे पास ऑलरेडी आया हुआ था फोटो सिस्टम टू से, और यही इलेक्ट्रॉन ने यहाँ के जो होल था उसको फिल कर दिया और यहाँ का जो एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन है वो ऊपर आ गया प्राइमरी एक्सेप्टर के पास। किस प्राइमरी एक्सेप्टर के पास? फोटो सिस्टम वन के प्राइमरी एक्सेप्टर के पास। अब प्राइमरी एक्सेप्टर तक इलेक्ट्रॉन पहुँच गया, इसके बाद इसको मज़ीद आगे जाने के लिए कुछ कैरियर्स चाहिए। यहाँ से मज़ीद आगे जाने के लिए हमारे पास जो कैरियर्स हैं वो डिफरेंट हैं। यहाँ पे हमारे पास क्या था, हमने कहा था हमारे पास है प्लास्टोक्विनॉन, और यहाँ पे अगर हम आ जाएँ फोटो सिस्टम वन के अंदर तो यहाँ हमारे पास जो कैरियर्स हैं उनको हम कहते हैं, ये कम्प्लेक्स है जिसका नाम है फेरिडॉक्सिन, फेरिडॉक्सिन जिसको हम एफ डी से डिनोट करते हैं, ठीक है। फेरिडॉक्सिन बेसिकली फे, फेरस से वर्ड निकला है और फेरस किसे हम कहते हैं, आयरन को कहते हैं, तो ये आयरन कंटेनिंग प्रोटीन है हमारे पास, ठीक है। और ये हमारे पास आ गई सेकंड इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन, जिसके अंदर क्या हो रहा है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो ट्रांसपोर्ट हो रहा है फेरिडॉक्सिन के थ्रू, और ट्रांसपोर्ट होकर कहाँ जा रहा है, हमारे पास आ रहा है ये N A D P positive reductase के पास। एस के वर्ड से हमें पता चल रहा है कि ये क्या चीज़ है, ये एक एंजाइम है, ठीक है। तो N A D P positive reductase करता क्या है, ये इलेक्ट्रॉन जो हमारे पास यहाँ पे आ गया एक्साइटेड स्टेट वाला इलेक्ट्रॉन, ये उसकी मदद से N A D P plus को कन्वर्ट कर देता है into N A D P H के अंदर, ठीक है। N A D P H हमने कहा था ना कि हमें नॉन जो डार्क रिएक्शन है वहाँ पर चाहिए होगा, ठीक है। तो हमें दो चीज़ें बनानी थी यहाँ पे, एक हमें एटीपी चाहिए था, यहाँ पे वो तो बन गया। अब आगे जाके हमें क्या चीज़ चाहिए, N A D P H चाहिए, तो वो कहाँ पे बन रहा है, वो बन रहा है सेकंड जो हमारा प्रोसेस है फोटो सिस्टम वन या सेकंड इलेक्ट्रॉन चेन के अंदर, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के अंदर। ये कर क्या रहा है बेसिकली, यहाँ पे हो ये रहा है कि हमारे पास एक हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन है जो कि स्टोर कर रहा है अपनी energy in the form of N A D P H, ठीक है। तो हो क्या रहा है कि हमारे पास है N A D P plus और इसके अंदर हमारे पास आ रहे हैं दो हाइड्रोजन आयंस और वो उसको कन्वर्ट कर देते हैं into what, into N A D P H, ठीक है। ये इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, बल्कि इसके साथ एक और हाइड्रोजन एटम भी आयन जो है वो भी ऐड हो जाता है और हम कहते हैं कि हमारे पास जो बनता है उसे हम कहते हैं N A D P H two. ये हमारे पास एक कंपाउंड बन गया, ठीक है। तो अब हमें क्या, इसके आगे हम कहाँ जाते हैं, इससे आगे हम कहते हैं कि हम डार्क रिएक्शंस की तरफ जाते हैं, तो हमें वहाँ क्या चीज़ें चाहिए, एक हमें N A D P H two चाहिए और एक हमें वहाँ पे ए टी पी चाहिए, ठीक है। और बेसिकली हमने क्या बात की इस, इस पूरे लाइट रिएक्शन में, हमने कहा कि हमारे पास एक जो प्रोडक्ट है ऑक्सीजन, वो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कि वो ऑक्सीजन प्रोडक्ट जो एक Photosynthesis का प्रोडक्ट है वो बन गया, ठीक है। अब अगर हम इस पूरे Photosynthesis के प्रोसेस को, ये जो आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है, इसको अगर हम देखें तो उसका हाफ पार्ट जो है, ये वाला पार्ट यहाँ तक हमने इसको कवर कर लिया है। हमने देखा कि लाइट रिएक्शन किस तरह से कैरी ऑन होते हैं।
अच्छा, ये तो हमने ये पढ़ लिया। इसके बाद हम आ जाते हैं cyclic phosphorylation के ऊपर। हमने कहा था कि नॉन साइक्लिक में क्या होता है कि हमारे पास दोनों फोटो सिस्टम्स इन्वॉल्व होते हैं। cyclic phosphorylation में क्या होगा कि हमारे पास सिर्फ एक photo system, photo system one involve होगा, ठीक है। तो हम देख लेते हैं नॉन साइक्लिक के बाद cyclic phosphorylation. Cyclic phosphorylation, cyclic phosphorylation को भी समझने के लिए अगर हम डायग्राम देख लें। अच्छा, तो ये हमारे पास एक डायग्राम है। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन को आप समझ चुके हैं। अब अगर हम इस डायग्राम की तरफ देखें, हमने कहा था कि सिर्फ फोटो सिस्टम वन इन्वॉल्व हो रहा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बेसिकली इलेक्ट्रॉन जो है, यहाँ के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो सिर्फ एक ही चेन के अंदर गुजर रहे हैं। ये प्रोसेस बेसिकली होता क्यों है, cyclic phosphorylation होती कब है? ये उस वक्त हो रही होती है जब हमारे पास एटीपी जो है वो कम हो जाता है, ठीक है। हमें, हमें केल्विन साइकिल चलाना होता है, लेकिन एटीपी कम हो जाता है, एनएडीपीएच जो है वो एक्युमुलेट हो जाता है, फैल जाता है हमारे पास क्लोरोप्लास्ट के अंदर। तो अब एटीपी को दोबारा बनाने, हमने देखा था हमारे पास ये वाला जो पूरा प्रोसेस था उसमें यहाँ पे एटीपी प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है, ये वाला जो एरिया यहाँ पे एटीपी प्रोड्यूस हो रहा है। अब अगर हमने एनएडीपीएच नहीं बनाना और सिर्फ एटीपी बनाना है तो क्या करना होगा, तो ये होगा, तो चाहिए ये होगा बेसिकली कि हमें जो ये वाला हमारी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन चल रही है यहाँ तक पहुँच के इसको वापस किसी तरह से हम लेके आएँ अपने पिछले स्टेप की तरफ, ठीक है। ये किसी तरह से यहाँ पे आ जाए और ये वाला प्रोसेस जो कि साइटोक्रोम के अंदर हो रहा है ये दोबारा से फॉर्म हो जाए ताकि हमारे पास एटीपी प्रोड्यूस हो। तो बेसिकली cyclic phosphorylation में यही कुछ हो रहा होता है। इसमें होता क्या है कि हमारे पास ये जो इलेक्ट्रॉनिक एक्साइटेड स्टेट में चले गए, उसके बाद क्या होता है कि हमारे पास ये जो फेरेडॉक्सिन कंपाउंड है वहाँ से इलेक्ट्रॉन दोबारा इस कैरियर के अंदर आ जाते हैं जिसको हमने नाम दिया था प्लास्टोक्विनॉन का, ठीक है। अब प्लास्टोक्विनॉन का हम के बाद हम जानते हैं कि हमारे पास एक और ये जो कम्प्लेक्स है बेसिकली ये दो चीज़ों से मिलकर बना है जिसे हम कहते हैं साइटोक्रोम और प्लास्टोसाइनिन। अब साइटोक्रोम जो है बेसिकली ये वो जगह है जहाँ पे एटीपी प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो अब ये रिडॉक्स चेन के अंदर आ गए जिसमें क्या हुआ है कि यहाँ पे एटीपी दोबारा से क्या होगा कि एटीपी की प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पे एटीपी बना, यहाँ पे फिर ये आया यहाँ प्लास्टोसाइनिन के अंदर, प्लास्टोसाइनिन के बाद इलेक्ट्रॉन दोबारा से फोटो सिस्टम वन में आ गया। तो ये एक पूरा का पूरा साइकिल है जो कि रिपीट होता जाएगा, उस वक्त तक रिपीट होता जाएगा जब तक जितनी भी हमें रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ एटीपी है वो कंप्लीट नहीं हो जाती, ठीक है। तो ये हमने पढ़ लिया cyclic phosphorylation. इसके बाद हम यहाँ जाते हैं एक आखिरी चीज़ के ऊपर जो हमने डिस्कस की अपने लेक्चर के अंदर। हमने कहा कि ये जो एटीपी प्रोड्यूस हो रहा है ये जिस प्रोसेस के थ्रू प्रोड्यूस हो रहा है इसको हम कहते हैं chemiosmosis, ठीक है। तो अब हम लास्ट में देख लेते हैं chemiosmosis को। अच्छा, ये chemiosmosis का जो प्रोसेस है बेसिकली ये रेस्पिरेशन में भी हो रहा होता है और हमारे पास photosynthesis में हो रहा होता है। यहाँ पे अगर हम फिगर के अंदर देखें, chemiosmosis का प्रोसेस हमने कहा कि ये वो प्रोसेस है जिसके अंदर एटीपी ने प्रोड्यूस होना है, ठीक है। अच्छा, हम ये जानते हैं कि हमारे पास जब यहाँ पे हमने बात की थी फॉस्फोरिलेशन की, तो हमने कहा था कि यहाँ पे जब वाटर मॉलिक्यूल ब्रेक होता है तो हमारे पास दो हाइड्रोजन आयंस बनते हैं। इसी तरह ये ढेर सारे जब हाइड्रोजन आइंस इकट्ठे होते जाएंगे तो होगा क्या बेसिकली कि ये हमारे पास थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन्स के अंदर, मेम्ब्रेन के अंदर ढेर सारे हाइड्रोजन आयंस जो हैं वो एक्यूमुलेट हुए हुए होंगे। यहाँ पे आप इसको देख सकते हैं कि ये हमारे पास मेम्ब्रेन है, ठीक है। अगर हम इसको हाईलाइट करें, ये और ये, ठीक है, ये हमारे पास मेम्ब्रेन है और मेम्ब्रेन के साथ जब हमने कहा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन जब गुजरती है, इलेक्ट्रॉन जो है वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में से गुजरता है, तो हमारे पास ढेर सारे हाइड्रोजन आयंस जो हैं वो प्रोड्यूस होते हैं। अब ये वो एरिया है जहाँ पे हमारे पास हाइड्रोजन आयंस हैं, ठीक है, और ये काफ़ी ज़्यादा तादाद में होते हैं, ठीक है। अब हम इसको कह रहे हैं कि ये हाइड्रोजन आयन की जो कंसनट्रेशन है वो इस एरिया में ज़्यादा सारी, ढेर सारे हमारे पास हाइड्रोजन आयंस प्रेजेंट है। अब ये जो हाइड्रोजन आयंस हैं, होता यह है हमारे पास एक प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं जिसे हम कहते हैं ATP synthase, ठीक है। ATP synthase में हाइड्रोजन आयंस जो हैं वो डिफ्यूज़ हो जाते हैं। Because क्यों हो जाते हैं? Because hydrogen ions में एनर्जी जो है वो ज़्यादा है, ठीक है। तो वो यहाँ पे मेम्ब्रेन के अंदर हाइड्रोजन आयन डिफ्यूज़ हो जाएंगे, इसके अंदर आ जाएंगे थाइलाकॉइड कंपार्टमेंट से। तो होगा क्या बेसिकली, ये जब इसके अंदर हाइड्रोजन आयंस आए आ जाते हैं तो और इनके अंदर एनर्जी होती है, तो क्या होता है कि ये जो एनर्जी है ये यूटिलाइज हो जाती है in the production of ATP, ठीक है। होता क्या है, हमारे पास एक रिएक्शन होता है जिसके अंदर ADP के अंदर एक फॉस्फेट जो है वो ऐड हो जाता है और हमारे पास ATP produce हो जाता है, ठीक है। एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट हम लिख भी देते हैं, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास phosphate three, three groups of phosphate जो है वो यहाँ पे आ जाते हैं। और ये पूरा प्रोसेस ये क्या है हमारे पास यहाँ पे बाहर ये वाला जो एरिया है ब्लू से जिसे मैं यू यू लाइंस लगा रही हूँ, ये क्या एरिया है, ये हमारे पास स्ट्रोमा है। स्ट्रोमा के अंदर हमने कहा कि थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन है और मेम्ब्रेन के साथ क्योंकि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में ढेर सारे हाइड्रोजन आयंस प्रोड्यूस हुए थे, तो हाइड्रोजन आयंस में जो एनर्जी थी वो एनर्जी यूज़ हो गई ATP के प्रोडक्शन में। तो ये पूरा प्रोसेस जो है ये क्या है, इसे हम कहते हैं ये है chemiosmosis. यहाँ तक हमने क्या देख लिया, यहाँ हमने देख लिया इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन की एंड को, या फिर हम कह सकते हैं लाइट रिएक्शंस को ओवरऑल हमने देख लिया। थोड़ा सा हम इसे समराइज़ कर लेते हैं आज के लेक्चर को। आज के लेक्चर के अंदर हमने क्या देखा, हमने Light dependent reaction से स्टार्ट किया। हमने कहा कि Light dependent reaction जो हैं उसके लिए फोटो सिस्टम्स यूज़ होते हैं। फोटो, फोटो सिस्टम्स में एंटीना कम्प्लेक्स और रिएक्शन सेंटर होते हैं। एंटीना कम्प्लेक्स क्या करते हैं, वो लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और फिर उसके बाद रिएक्शन सेंटर पर भेज देते हैं। रिएक्शन सेंटर में हमने कहा कि दो चीज़ें हैं, एक हमारे पास इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होता है, दूसरा हमारे पास इलेक्ट्रॉन कैरियर्स होते हैं, और ये रिएक्शन सेंटर है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन का पूरा काम हो रहा होता है, ठीक है। फिर उसके बाद हमने फोटो सिस्टम्स को डिवाइड किया फोटो सिस्टम वन और टू में, और फिर उसके बाद हम इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट के ऊपर आ गए और हमने कहा कि उसके दो टाइप्स हैं, एक को हम कहते हैं साइक्लिक, एक को हम कहते हैं non cyclic. Non cyclic में क्या होता है कि फोटो सिस्टम वन और टू दोनों इन्वॉल्व होते हैं, साइक्लिक में क्या होता है कि फोटो सिस्टम वन इन्वॉल्व होता है, ठीक है। non cyclic के अंदर फिर हमने इसकी डिटेल देखी, एक डायग्राम के थ्रू हमने इसको पढ़ा। हमने कहा कि लाइट जो है वो एब्जॉर्ब होती है, उसके बाद वो क्या करती है कि वहाँ के जो एटम्स हैं वहाँ के इलेक्ट्रॉन्स को हायर एनर्जी स्टेट तक पहुँचा देती है और हाई एनर्जी स्टेट वाले जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो आगे जाके ट्रांसपोर्ट चेन से गुजरते हैं। इस ट्रांसपोर्ट चेन के अंदर क्या होता है कि एटीपी प्रोड्यूस होता है। उसके बाद वो सेकंड फेज़ में आ जाता है जिसे हम कहते हैं फोटो सिस्टम वन के अंदर आ गया। वहाँ पे एक और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के अंदर से गुजरता है और इस चेन के गुजरने से हमारे पास N A D P H two बनता है, ठीक है। तो और इसके बाद क्या होता है कि ये जो दो प्रोडक्ट्स बने, एक एटीपी बन गया और एक हमारे पास N A D P H two बन गया है, ये दोनों के दोनों यूज़ होंगे आगे जाके डार्क रिएक्शंस के अंदर, ठीक है। तो ये हमने पढ़ लिया। और उसके बाद क्या होगा, इसके बाद हमने पढ़ा था कि इसके बाद एटीपी ये जो प्रोड्यूस हो रहा है ये किस तरह से प्रोड्यूस हो रहा है, ये हमारे पास एक स्टेप होता है या इसे हम कहते हैं कि हमारे पास एक प्रोसेस है chemiosmosis, और इसके अंदर हमारे पास एटीपी बन रहा है। और इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिसे हमने देखा वो तो हमारे पास ATP synthase, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास कंप्लीट हो गए डार्क रिएक्शंस। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लाइट रिएक्शंस और नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम डार्क रिएक्शन से आगे स्टार्ट करेंगे।